आज हम इस वीडियो में पहला 1.2 लीटर का three cylinder turbo petrol engine, जो 118 पीएस की पावर और 170 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। दूसरा नया वाला 1.2 लीटर का TGDI engine, जो 125 पीएस की मैक्सिमम पावर और 225 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। और तीसरा 1.5 लीटर टर्बो diesel इंजन, जो 115 पीएस की मैक्सिमम पावर और 260 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। अब इसके ट्रांसमिशन की बात करें तो तीनों इंजन के साथ सिक्स स्पीड मैनुअल के साथ सेवन स्पीड DCT ट्रांसमिशन मिल जाएगा। जिन लोगों को DCT ट्रांसमिशन के बारे में नहीं पता है, उन्हें बता दो कि ये एएमटी और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन से थोड़ा प्रीमियम ट्रांसमिशन होता है। लेकिन मेन बात यहाँ यह है कि 1.5 लीटर टर्बो diesel के साथ सेवन स्पीड DCT ट्रांसमिशन दिया गया है, जो एक रेयर और प्रीमियम कॉम्बिनेशन है। ये बहुत ही सरप्राइजिंग बात है, लेकिन यहाँ डिसअपॉइंटमेंट लेवल कुछ ज्यादा ही है, क्योंकि ऑटो एक्सपो में 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन को अनवील किया गया था और साथ ही ये भी कंफर्म किया गया था कि इसे पहली बार curvv के साथ इंट्रोड्यूस किया जाएगा, लेकिन अभी तक इसमें ये इंजन नहीं मिला है। या हो सकता है कि टाटा मोटर्स curvv के लॉन्च तक या उसके बाद इसमें 1.5 litre turbo petrol engine offer कर दे। अब इसके राइवल्स की बात करें तो क्रेटा, सेल्टोस, कुशाक और टैगोन में 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन भी मिलता है, तो कहीं ना कहीं इसकी कमी तो महसूस होगी। वही इसके राइवल में केवल क्रेटा और सेल्टोस के साथ ही diesel ऑप्शन है। साइड प्रोफाइल भी काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है। डोर पर एक्स वी सेवन डबल ओ जैसा प्लस डोर हैंडल मिल जाता है, जो बहुत ही प्रीमियम फील हो रहा है। आउट ऑफ फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिली हुई है, चाहे वह पंच हो या सफारी। यहाँ आपको सभी स्टैंडर्ड सेफ्टी Features के साथ standard six airbag, tyre pressure monitoring system, 360 degree camera, rear parking sensor, rear parking camera, electronic parking brake, hill descent control, hill start assist, ISOFIX child seat anchor, five three point seat belt, front parking sensor, traction control, auto dimming IRVM, rear defogger जैसे सेफ्टी Features मिल जाएंगे। अब इसके फंक्शनल Features की बात करें तो ventilated front seat, leatherette seat, six way power driver seat, six way manually adjustable co driver seat, cooled glove box, 45 watt type C charging port, electronic tailgate with gesture activation, 12.3 inch touch screen infotainment system, 10.25 inch digital instrument cluster with navigation, cruise control, wireless phone charger, Harman sound system, ambient lights और wireless Android Auto and Apple CarPlay जैसी कनेक्टिविटी Features दिए गए हैं। Curvv में A D A S level two दिया गया, जिसमें बहुत सारे Features दिए गए हैं, जो अभी आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ इसमें टाटा नेक्सॉन वाले सारे Features और हैरियर के कुछ Features भी देखने को मिल जाएगा। अब इसके Price की बात करते हैं तो टाटा मोटर्स की सभी कार्स कुछ ज़्यादा ही ओवर प्राइस्ड होती है अपने सेगमेंट में, चाहे वह नेक्सॉन हो, हैरियर हो या सफारी हो। Curvv के राइवल की बात करें तो Creta, Seltos, Grand Vitara, Elevate और कुशाक की Price 11 से 20 लाख के बीच में आती है। अगर टाटा मोटर्स curvv की बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।